नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ श्रिष्टी श्रिवास्तर साल 2004 में फिल्म मुदर्स से बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुवात करने वाली मलिकर शरावत एक बार फिर से चर्चाओ में है मलिकर शरावत अपने बॉल्ड और बेबा कंदास के लिए जानी जाती है वो जब जब इंडस्ट्री पर खुल कर बात करती है बवाल मत जाता है अब एक बार फिर से मलिकर शरावत ने वॉलिवुड के काले चिठे की पोल खोल दी है बीते कुछ सालों से बॉलिवुड की एक अलगी इमेज़ मन गई चका चौन से सजी फिल्म इंडस्ट्री में क्या कुछ होता है इसके बारे में शायद ही लोग जानते होंगे लेकिन फिल्म इंडस्ट्री की कई हस्तिया बॉलिवुड का परदा फाश कर चुकी है तो आप हमेशा सुरक्षित रहेंगे आपको कोई कुछ नहीं कहेगा मैं तो कभी किसी कैम का हिस्सा नहीं रही कभी किसी ने मेरे लिए किसी को फोन नहीं किया मैंने जो कुछ भी किया है अकेले खुदी किया है मुझे जो भी फिल्में मिली है वो ओडिशन पर ही मिली है मलिका शरावत ने आगे कहा भट साहाब मुझे कहा करते थे कि मलिका जब तुम गिर्ती पड़ती हो तो लोगों को बहुत मज़ा आता है हिंदी सिनेमा में बिना किसी बड़े स्टार की मदद के हिरोईन का करियर बन पाना मुश्किल है इसी बड़े स्टार के साथ जब तक आप कॉंप्रुमाईज नहीं करेंगे तब तक वो आपके साथ काम नहीं करेंगे ये बॉलिवूद का सच है ये मैं अपने अनुभव से बोल रही हूँ कोई भी अभी नेटरी कहती है कि ये सच नहीं है तो वो जूट बोल रही है मलिका शिरावत यहीं नहीं रुखी उन्होंने कहा मेरा ऐसा व्यक्तित्व नहीं है कि मैं किसी भी बॉलिवूद के स्टार के साथ कॉंप्रुमाईज करू एक बार मैं दुबई में अपनी करियर की एक बड़ी फिल्म की शूटिंग कर रही थी होटल में आधी रात को एक बड़े स्टार मेरे दर्वाजे पर बार बार नौक कर रहा था लेकि मैंने दर्वाजा नहीं खोला ये है बॉलिवूद और यहां का ये खेल तो देखा आपने मलिका शुरावत ने किस तरह से बॉलिवूद का काला चिठा खोल कर सबके सामने रख दिया है बता रहे कि जल्दी मलिका की फिल्म आर के आर के रिलीज होने वाली इसी फिल्म के प्रमोसिन के सिलसिले में बॉलिवूद से लेकर हॉलिवूद में काम कर चुकी मलिका एक बार फिर से इंडस्ट्री में स्ट्रॉंग कमबैक करने के लिए तैयार है वैसे मलिका शुरावत के इन खुलासों के हम पुष्टी नहीं कर रहे है कई जानी बानी फिल्मी साइट्स इस तरह के खुलासे कर रहे है खैर देखने वाली बात तो अब ये होगी कि मलिका शुरावत के इन खुलासों के बार लोगों का फिर से बॉलिवूद पर गुस्ता फूता है या नहीं वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताए और बॉलिवूद से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हैं मारे साथ